हर गुजराती थाली में एक आम सबजी होती है वो है आलू की सबजी और इसे दो तरीके से बनाई जाती है सुखी और गुरिवी वाली तो आएए आज बनाते हैं सूपर टेस्टी गुजराती स्टाइल आलू की सुखी सबजी नमश्कार बहुत स्वागत है आपका नीरव रेसिपीज में मैं हूँ नीरव शार नौन स्टिक कड़ाई में डालेंगे तीन टेबल स्पून तेल और तेल को मद्य माच पे गरम करेंगे तेल जैसे गरम हो जाए डालेंगे एक टीस्पून राई राई जैसे उचले लगे नाचने लगे मेरा मतलब है राई को थोड़ा चटकने देंगे राई जैसे ही चटकने लगे डालेंगे तीन टेस्पून सफेद तील और इसे एक मिनिट के लिए बुनेंगे जब तक कि ये हलकी गुलाबी रंकी ना हो जाए सफेद तील को जरूर से डालिएगा इससे सबजी का स्वात और भी बढ़ जाएगा तील को भून लेने के बाद डालेंगे एक चोताई चम्मच हींग, दस से बारा करी पत्ता और हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर अब इन तीनों को लगाता चलाते हुए तीस सेकंड के लिए अच्छे से भूनेंगे अब दोनों को लगाता चलाते हुए तीस सेकंड के लिए अच्छे से बूनेंगे यहाँ पे आप अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट बना कर ही डाले तब ही जाके सबजी खाने का असली मज़ा आएगा पेस्ट को भून लेने के बाद डालेंगे 500 ग्राम उबले हुए आलू जिसको मैंने क्यूब शेप में काट लिया है और इसे के साथ डालेंगे नमक नमक स्वाद अनुसार और इसे के साथ डालेंगे 2-3 टेबल स्पून जितना पानी अब आलू को लगाता चलाते हुए 3-4 मिनिट के लिए मीडियम फ्रिम पे अच्चे से पूनेंगे आलू को अच्चे से भून लेने के बाद डालेंगे स्वाद अनुसार निम्मू का रस और खुप सारा हराधनिया इस सबजी को गर्मा गरम पूरी या रोटी और साथ में थंड़ा थंड़ा आमरस या फिर कड़ी के साथ परो से बहुत ही ज़्यादा स्वादिस्ट लगती है तो लीजिए सिंपल और बहुत ही स्वादिस्ट गुजरती स्टाइल आलो की सुखी सबजी बनकर तयार है तैंक यू फॉर वाचिंग